नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india और आपके साथ मैं हूं काजोल। अर्धनंग होकर सड़कों पर उतर किसने किया विरोध? क्या हीरो बनने के चक्कर में अपनी जान गंवाने से बाल बाल बच गए विधायक जी? और एक बंदर के पीछे क्यों पड़ा पुलिस महकमा? लेकिन शुरुआत करेंगे हमीरपुर से, जहां हैरान परेशान करने वाले मामले को लेकर आरोप ये है कि महिला जज के साथ एक वकील ने छेड़छाड़ की। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हमीरपुर से, जहां हमीरपुर में तो क्या सिविल जज महिला से की गई एक वकील ने छेड़खानी। मामला हैरान और परेशान करने वाला है। विवाद हमीरपुर का है, जहां जिला न्यायालय के वकील हारून पर सिविल महिला जज ने छेड़खानी का गंभीर आरोप लगाया है, और वो भी एक वकील पर। बाकायदा महिला जज की तहरीर पर आरोपी वकील के खिलाफ कई मामलों में दर्ज हो चुका है मुकदमा। और आपको बता दें कि पहले ही हमीरपुर में युवती के साथ दरिंदगी वाले मामले ने सियासी तूल पकड़ रखा है और युवती के साथ दरिंदगी मामले में वीडियो viral होने के 50 घंटे बाद भी पीड़िता का पुलिस कोई भी पता या सुराग नहीं लगा पाई है। ऐसा लग रहा है कि जिले में असामाजिक तत्वों के ऊपर पुलिस का खौफ खत्म होता जा रहा है। और अब सिविल महिला जज ने इवनिंग वॉक के दौरान वकील पर भद्दे कमेंट्स पास करने और पीछा करने का आरोप लगाकर प्रशासन पर एक बार फिर से सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। ऐसे में सवाल यह है कि हमीरपुर में जब महिला जज ही सुरक्षित नहीं है तो फिर आम महिलाओं का क्या? आपको यह भी बता दें कि शहर कोतवाली के यमुना तटबंध का ये पूरा मामला है। तो हमीरपुर का ये पूरा मामला लगातार तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है, जहां पर एक जज महिला सिविल जज ये बताई जा रही हैं, जिन्होंने एक वकील पर आरोप लगाया है छेड़खानी का। हैरान करने वाला मामला है, परेशान कर देने वाला मामला है। और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी अब्दुल सिद्दीकी मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। अब्दुल, बहुत ही परेशान हैरान कर देने वाला ये पूरा मामला, सिविल जज महिला वकील पर छेड़खानी का आरोप लगा रही हैं।
जी, मैं आपको बता दूं, ये पूरा मामला हमीरपुर जिले के जिला जज का है, जहां पर सिविल जज ने एक प्रैक्टिस कर रहे एडवोकेट के ऊपर छेड़खानी का आरोप लगाया है। उनका कहना है कि ये शाम के जब मैम इवनिंग के लिए जाती हैं सिविल जज यहाँ पे किचन में, तो इनका ये पीछा करते हैं, वहां जाके भद्दे भद्दे कमेंट पास करते हैं, जिससे परेशान होकर के उन्होंने थाने पे तहरीर दी, जिसके एसपी ने तुरंत संज्ञान लेते हुए उसमें मुकदमा दर्ज कराया। और आपको मैं ये भी बताता चलूं कि इनके ऊपर काफी टाइम से मतलब ये सिविल जज जो है यहाँ पे, तो उनको काफी टाइम से परेशान कर रहा था, लेकिन वो जब उनसे काफी टाइम से जब वो
सिविल महिला जज ही यहाँ पर सुरक्षित नहीं है तो आम जनता या आम महिलाएं कैसे सुरक्षित हो सकती हैं? ये वही हमीरपुर है जहां पर कुछ दिन पहले एक पूरा मामला सामने आया था युवती से छेड़छाड़ का, गैंगरेप का। अब तक वो युवती बरामद नहीं हो पाई है, युवती का कोई सुराग नहीं लग पाया है। यानी ये कहा जा सकता है कि हमीरपुर में पुलिस का खौफ जरा भी किसी को नहीं है, चाहे वो गुंडा हो, चाहे वो अपराधी हो, चाहे वो इस तरह के वकील हो।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हमीरपुर में अगर महिला सुरक्षा की बात की जाए तो उनकी धज्जियां उड़ाते यहाँ पे प्रशासन जो है वो कहीं से भी एक्टिव मोड पे नहीं नजर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अभी कुछ दिन पहले जो सिटी फाइट में जो घटना हुई थी वो काफी निंदनीय और काफी दर्दनाक घटना हुई थी, जिसका प्रशासन अभी तक कोई भी पता नहीं लगा पाए है कि वो पीड़िता कहाँ की है और वो कहाँ पे रहती है, अभी तक उसका कोई भी पता नहीं लगा पाए हैं। लेकिन उसके बाद ही यहाँ पे सिविल जज के साथ ये छेड़खानी हो जाती है, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा सवालिया निशान ये भी खड़ा होता है कि जब महिला जज ही सुरक्षित नहीं है तो फिर आम जनता, जो आम महिलाएं हैं, वो सुरक्षित कैसे रहेंगी। जी।
ठीक है, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। आप नजर बना के रखिएगा, अपडेट लगातार आपसे लेते रहेंगे। तो हमीरपुर का ही पूरा मामला जहां पर सिविल महिला जज ने छेड़खानी का आरोप लगाया है एक वकील पर, जिसके बाद अब इस पूरे मामले में कार्रवाई की बात की जा रही है। और अगली खबर देवरिया से, जहां देवरिया के सतगढ़ी टोला में गांव के दो घरों में चोरों ने अपना हाथ साफ कर दिया। दोनों घरों के मालिक परिवार सहित दिल्ली में रहते हैं। ये बात चोरों को अच्छी तरह से पता चल गई थी। चोरों ने दोनों घरों में गहने, पैसे सहित लाखों का सामान गायब कर दिया। सुबह गांव वालों ने देखा कि घर का ताला टूटा पड़ा है और सामान इधर उधर बिखरा हुआ है, तो इसकी सूचना रुद्रपुर कोतवाली को दी गई। वहीं रुद्रपुर कोतवाली इस पूरे मामले में जांच पड़ताल की बात कह रही है। वहीं बदायूं के आलापुर ककराला मार्ग पर हाईटेंशन लाइन का तार टूटकर गिरने से बाइक सवार दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। हादसा बिजली विभाग की लापरवाही के चलते हुआ। आपको बता दें कि तार लकड़ी के एंगल पर बंधा था। लकड़ी के टूटने पर तार गिर गया, जिससे आलापुर जा रहे ककराला निवासी दो लोगों की मौत हो गई। मौत से परिजनों में कोहराम मच गया है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। स्थानीय पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की जांच की है। निर्माण कार्यों में रॉयल्टी के नियमों के किए गए बदलाव और बढ़ती हुई जीएसटी के विरोध में थराली ठेकेदार संघ ने लोक निर्माण विभाग में अर्धनंग होकर प्रदर्शन किया और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की है। ठेकेदार ने लोक निर्माण विभाग और सिंचाई विभाग में तालाबंदी कर सड़कों पर उतरकर अर्धनंग प्रदर्शन किया है। इसके बाद ठेकेदार नारेबाजी करते हुए तहसील परिसर में पहुंचे, जहां से उप जिलाधिकारी कार्यालय के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन भेजते हुए रॉयल्टी के नियम और बढ़ती हुई जीएसटी की दरों को वापस लेने की मांग की। ठेकेदार संघ ने सरकार को चेताते हुए कहा कि यदि सरकार जल्द से जल्द ठेकेदारों की मांग को पूरा नहीं करेगी तो ठेकेदार अपने आंदोलन को और उग्र करेंगे और सड़कों पर उतरकर उग्र प्रदर्शन करेंगे।
पूर्व में भी हमारे द्वारा या पूरे संगठन के द्वारा ये बार बार सरकार को चेताने की कोशिश की गई है कि ये काला कानून है और इसको कहीं ना कहीं ये ठेकेदारों के ऊपर एक कुठाराघात है, इसको वापस ले लेना चाहिए सरकार को, क्योंकि ये कहीं से भी कहीं तक न्याय संगत नहीं है। जब ठेकेदारों की रॉयल्टी जो है कि विभाग द्वारा उसका मेजरमेंट करके उनसे ले ली जाती है, तो ठेकेदार कहाँ चोरी कर रहा है, कहाँ ठेकेदार।
पिछले 3 सप्ताह से रॉयल्टी के काले कानून के खिलाफ आंदोलनरत है पूरे प्रदेश में। और जैसा कि आप कह रहे हैं कि इस क्षेत्र में सुप्रसिद्ध लोकजात शुरू होने वाली है और ठेकेदारों ने ये निर्णय लिया है कि जब तक हमारी मांगें नहीं मानी गई, हम सभी प्रकार के सभी विभागों में पूरे कार्यों का बहिष्कार करेंगे। वहाँ जितने भी जेसीबी लगे हैं उनको हटाएंगे, कोई भी निर्माण कार्य कोई भी ठेकेदार नहीं करेगा जब तक हमारी मांगें नहीं मानेगी। इसलिए हमारा निवेदन है सरकार से, यथाशीघ्र हमारी न्यायोचित मांगों पर जो है विचार कर इसको रॉयल्टी का कानून वापस लेकर जो रॉयल्टी के पूर्व में नियम थे उनको यथावत रखा जाए, नहीं तो ये आंदोलन और उग्र रूप लेगा।
सरोवर नगरी नैनीताल में नैनीताल शहर की व्यवस्था को ठीक करने, नशेड़ियों पर नकेल कसने, महिलाओं की सुरक्षा समेत यातायात व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए सरकार ने पुलिस क्षेत्राधिकारी की जिम्मेदारी विभा दीक्षित को दी है। विभा दीक्षित ने पत्रकारों से रूबरू होते हुए कहा कि जो भी पुलिस प्रशासन द्वारा जिम्मेदारी दी गई है उसमें खरा उतरने का पूरा प्रयास किया जाएगा। उन्होंने पत्रकारों से शहर की स्थिति के बारे में भी बारीकी से पूछा। उन्होंने कहा कि सबसे पहले नशा तस्करों पर अंकुश लगाया जाएगा, पार्किंग व्यवस्था को दुरुस्त किया जाएगा, खतरनाक ढंग से वाहन चलाने वालों को सबक सिखाया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि किसी भी प्रकार की कोई समस्या होती है तो 112 पर शिकायत कर सकते हैं। इस दौरान मल्लीताल के थाना प्रभारी निरीक्षक प्रीतम सिंह, थाना अध्यक्ष रोहिताश सागर समेत सरोवर नगरी के इलेक्ट्रॉनिक एवं प्रिंट मीडिया के पत्रकार मौजूद रहे थे। शामली में हिंदू जागरण मंच ने भगवा मोटरसाइकिल रैली निकाली, जिसमें बीजेपी नेताओं सहित सैकड़ों की संख्या में लोग बाइकों पर भगवा और तिरंगा झंडा लगाकर भारत माता की जय के नारे लगाते हुए दिखाई दिए। इस दौरान शहर भगवामय हो गया और रैली का जगह जगह स्वागत भी किया गया। वहीं सुरक्षा की दृष्टिगत रखते हुए पुलिस द्वारा पुख्ता इंतजाम किए गए। रैली में पहुंचे बीजेपी नेता ने बताया कि प्रतिवर्ष की तरह इस बार भी हिंदू जागरण मंच द्वारा भगवा मोटरसाइकिल रैली का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें युवा, महिला और अन्य लोग बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं।
वहीं पीलीभीत में एक दिवसीय दौरे पर पहुंचे सांसद वरुण गांधी ने पूरनपुर रेलवे स्टेशन के पीछे स्थित महाराणा प्रताप चौक का उद्घाटन किया। वहीं आपको बता दें कि उद्घाटन से पूर्व क्षेत्रीय लोगों ने महाराणा प्रताप की प्रतिमा लगाने को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। क्षेत्रीय लोगों की मांग थी कि पहले महाराणा प्रताप की प्रतिमा लगाई जाए, उसके बाद महाराणा प्रताप चौक का उद्घाटन किया जाए। विरोध प्रदर्शन की जानकारी लगने के बाद पुलिस और तहसील प्रशासन ने मौके पर पहुंचकर लोगों को समझा बुझाकर शांत किया। इसके बाद पीलीभीत सांसद वरुण गांधी ने पूरनपुर पहुंचकर महाराणा प्रताप चौक का उद्घाटन किया। इसके बाद सांसद वरुण गांधी पीलीभीत के लिए रवाना हुए। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद और प्रदेश अध्यक्ष पद को छोड़कर uttar pradesh की कार्यकारिणी को भंग कर दिया है। नई कार्यकारिणी बनाई जा रही है, जिसको लेकर प्रदेश भर में युद्ध स्तर पर सदस्यता अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में सिद्धार्थनगर जिले के डुमरियागंज विधानसभा से विधायक सैदा खातून ने अपने विधानसभा क्षेत्र के भनवापुर और रगड़गंज चौराहे पर लोगों की भारी संख्या में समाजवादी पार्टी की सदस्यता दिलाई और उन्होंने कहा कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का निर्देश है कि आप लोग जमीनी स्तर पर लोगों से मिलकर समाजवादी पार्टी की सदस्यता दिलाएं, समाजवादी नीतियों के बारे में समझाएं, जिससे नए सिरे से समाजवादी लोगों को समाजवादी विचारधारा से जोड़ा जाए, जिससे समाजवादी पार्टी को और मजबूती मिलेगी। मैनपुरी में थाना एलाऊ क्षेत्र के विद्युत उपकेंद्र मंचना में बीती रात करीब 25 बदमाशों ने कर्मचारियों को बंधक बनाकर डकैती की वारदात को अंजाम दिया। बदमाश परिसर में रखा लाखों रुपए का तांबे का तार लूट ले गए। सुबह जानकारी होने के बाद कर्मचारियों को मुक्त कराया गया। सूचना के बाद थाना पुलिस मौके पर पहुंची। वहीं थाना अध्यक्ष ने बताया कि लगभग 2 क्विंटल तांबा की चोरी संज्ञान में आई है। प्रयागराज झांसी निर्वाचन क्षेत्र के सपा शिक्षक विधायक प्रत्याशी को चुनाव में जिताने की रणनीति को लेकर एक बैठक सपा के पार्टी कार्यालय इलाहाबाद में हुई। बैठक में सपा शिक्षक विधायक प्रत्याशी डॉक्टर SP Singh Patel को चुनाव जिताने की रणनीति तैयार की गई है, जिसमें समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष योगेश यादव और स्नातक शिक्षक विधायक डॉक्टर मानसिंह यादव, सपा के पूर्व सांसद धर्मराज पटेल मौजूद रहे। बैठक में समस्त लोगों ने कहा, सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बहुत ही अच्छी प्रत्याशी चयन करके भेजे हैं। अब हम सबकी जिम्मेदारी बनती है कि चुनाव में कड़ी मेहनत और ईमानदारी से रात दिन एक करके प्रत्याशी को चुनाव में जिताकर राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के हाथों को मजबूत किया जाए। उन्होंने कहा कि चुनाव जीतने के लिए पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को एकजुट हो जाना है और क्षेत्र में टहलकर शिक्षक मतदाताओं का नाम वोटर लिस्ट में जुड़वाने का काम तेजी के साथ करना है, तभी हम चुनाव जीत सकते हैं।
मथुरा की धर्म नगरी वृंदावन में बंदरों का इतना आतंक है कि स्थानीय लोगों के साथ श्रद्धालुओं को भी उसका शिकार होना पड़ जाता है। मगर एक ऐसी तस्वीर जमकर viral हो रही है जब मथुरा के डीएम नवनीत चहल वृंदावन के बांके बिहारी मंदिर पर निरीक्षण करने पहुंचे, जहां बड़ी संख्या में पुलिस मौजूद थी। मगर जब डीएम साहब जैसे ही मंदिर के पास पहुंचे तो अचानक से एक बंदर उनके चश्मे को लेकर भाग गया। इसके बाद जब डीएम साहब को अपना चश्मा गायब हुआ दिखा तो वहां तैनात पुलिसकर्मी लगातार उसे छुड़ाने के लिए भाग दौड़े करने में जुट गए, जबकि काफी देर तक बंदर ने चश्मा नहीं वापस किया। तो फिर स्थानीय लोगों के साथ मंदिर के गोस्वामी और पुलिसकर्मी ने बड़ी मुश्किल से बंदर के चुंगल से डीएम साहब के चश्मे को वापस कराया। तब कहीं जाकर डीएम साहब का चश्मा फिर से उनके हाथों में सौंप दिया गया। एक दिवसीय दौरे पर अपने संसदीय क्षेत्र पीलीभीत पहुंचे सांसद वरुण गांधी ने अपनी ही सरकार के नेताओं पर निशाना साधते हुए कहा कि आप सब लोग अपनी आवाज को बुलंद करो, यदि मेरा भी विरोध करना है तो करो। मैं इस देश में नेता किसी पद या किसी लाभ के लिए नहीं, बल्कि हम जैसे नेता फांसी खाने के लिए पैदा हुए हैं। यदि आप पर कोई राजनीतिक व्यक्ति नेता केस दर्ज कराता है तो उसको रद्द करके मैं अपने ऊपर ले लूंगा। यहाँ गोलगप्पा खाने नहीं, राजनीति में देश की बात करने आया हूँ। यदि कोई हिंदुस्तान को भी दीमक की तरह चाट रहा है तो हम उसका नाम लेकर भी बोलेंगे। हमारे देश की आज़ादी के लिए हमारे दादा दादी नाना नानियों ने अपना सब कुछ दांव पर लगाया तो देश को आज़ादी मिली है। सच्ची देशभक्ति वह नहीं जिसमें हिंदुस्तान पाकिस्तान के मैच पर हम लोग तालियां बजाएं। सच्ची देशभक्ति वो है कि यहाँ हम अपना सब कुछ दांव पर लगा दें। यदि वरुण गांधी के खिलाफ आवाज़ उठनी है तो आपका स्वागत है। अगर आप मौन हो जाओगे तो लोकतंत्र मौन हो जाएगा। अपने इशारों इशारों में वरुण गांधी ने पीलीभीत के शहर विधायक राज्य मंत्री संजय सिंह गंगवार पर भी जमकर निशाना साधा। सहारनपुर में पति ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर अपनी पति को हत्या को अंजाम दिया। पुलिस ने हत्या के आरोपी पत्नी और उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया। प्रेस वार्ता में सहारनपुर के एसएसपी डॉक्टर विपिन ताड़ा ने बताया कि थाना नागला पुलिस ने तलहेड़ी बुजुर्ग शाखा नहर के पास हुई मोनू की हत्या की घटना का सफल अनावरण करते हुए मृतक मोनू की पत्नी सुनीता देवी और उसके प्रेमी ग्राम नैनसोब निवासी मनोज कुमार को गिरफ्तार कर लिया है। आलाकत्ल भी बरामद किया है, मोटरसाइकिल बरामद की है। मृतक मोनू की पत्नी द्वारा थाना नगला पर झूठी तहरीर देकर मुकदमा लिखवाया गया था। अभियुक्तगण से पूछताछ के दौरान बताया कि मोनू उपरोक्त की तलहेड़ी बुजुर्ग खसना नहर के पास अंगोछे से गला घोंटकर उसकी हत्या की गई।
जी, इसमें देवबंद में कल एक अज्ञात शव मिला था जिसकी की शिनाख्त की गई और वो मृतक जो है नागल थाने का पाया गया। वहाँ पर पुलिस टीम लगी इसके अनावरण के लिए एसपी ग्रामीण के नेतृत्व में, और इसका अनावरण करते हुए जो मृतक की पत्नी है और उसका एक मित्र, ये दोनों को गिरफ्तार किया गया है। जो मृतक की पत्नी है उसका मृतक के दोस्त के साथ दोस्ती हो गई थी, जिसके चलते ये दोनों ने मिलकर प्लान बनाया और इसको मार के घटना को अंजाम दिया, जिससे कि बाद में मृतक की पत्नी और उसका दोस्त आपस में शादी कर सके। इसमें जो मानवीय मुखबिरी है उससे भी पुलिस को मदद मिली और जो सर्विलेंस है उससे भी मदद मिली है। दोनों के बीच में।
अमेठी के गौरीगंज पुलिस और एसओजी टीम के संयुक्त अभियान में चोरी की करीब मोबाइल और तमंचा कारतूस के साथ अंतरजनपदीय शातिर चोर गिरफ्तार किए गए हैं। मुखबिर की सूचना पर एक स्कूटी पर सवार 3 लोगों को थाने के सैन चौराहे पर चेकिंग के दौरान पुलिस ने रोककर जांच पड़ताल की तो तीनों अभियुक्तों के पास से एक तमंचा, 315 बोर और एक जिंदा कारतूस बरामद हुआ।
क्या है पूरा, क्या क्या बरामद हुआ इसमें?
देखिए, एसओजी अमेठी की टीम और गौरीगंज थाने की टीम को एक अच्छी सफलता मिली है। तीन इसमें लोग गिरफ्तार किए गए हैं, जिनके नाम निखिल श्रीवास्तव, सत्येंद्र यादव और अर्जुन कुमार है। इनके तीनों के कब्जे से एक एक 315 बोर का तमंचा, एक एक जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं। एक स्कूटी मिली है जिसका कोई कागज दिखा नहीं सके, जिस पे तीनों सवार थे। इसके अलावा इन्होंने बताया कि इन्होंने पूर्व में सुल्तानपुर से।
मैनपुरी शहर के कई स्थानों पर शाम होते ही सट्टेबाज नवयुवक अपना मनचाहा नंबर लगाने के लिए लाइन में लगकर सट्टे का नंबर लगाते हुए नजर आते हैं। ऐसी ही कुछ तस्वीरें कैमरे में देर शाम कैद हो गई। आपको बता दें कि मैनपुरी के सीओ सदर कार्यालय के ठीक पीछे परचून की दुकान पर, जो नाम मात्र के लिए परचून की दुकान है, हकीकत में शाम होते ही सट्टे का कारोबार बड़ी तेजी से यहाँ फल फूल रहा है। ऐसे एक और मामला कृष्णा टॉकीज के समीप देखने को मिला, जहां नवयुवक सट्टे जैसे भयानक दलदल में फंसते हुए चले जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि शहर में इन 2-3 ही जगह पर सट्टे का कारोबार चलता है। ये सट्टे का कारोबार मैनपुरी के प्रतिष्ठित स्थानों और गलियों में भी लगता है। जब सट्टे कारोबारियों से मौका पर जानकारी ली जाती है तो उन्होंने बताया कि 250 से 300 रुपये मजदूरी पर काम कर रहे हैं। सट्टे का असली किंग तो लक्ष्मी गुप्ता है। सोचने वाली बात है कि जनपद मैनपुरी में ये लक्ष्मी गुप्ता है कौन? आखिर बेखौफ होकर इस सट्टे का अवैध कारोबार किसके सौजन्य से चलता है? क्या कहीं पुलिस प्रशासन की मिलीभगत तो नहीं? क्या लक्ष्मी गुप्ता को पुलिस का पूर्ण संरक्षण तो प्राप्त नहीं, जो पुलिस से सांठगांठ कर अवैध कारोबार को कर रहा है?
आपसे कहाँ के रहने वाले हो? अच्छा, यहाँ पर जो सट्टा का कारोबार कर रहे हो, किस जगह बैठे हो, कितनी दिहाड़ी मिलती है तुम्हें, बताओ जरा। 250 रुपये में काम कर रहे हो। इसका मेन मालिक कौन है?
अरे ये खड़े पीछे पीछे, उसका नाम बताइए आप।
हाँ? नाम बताओ। लक्ष्मी नगर। आकाश, कहाँ के रहने वाले हो बेटा?
सरपरी सरपरी।
हाँ? ये सट्टों का कारोबार कब से कर रहे हो तुम, बताओ? हाँ,
दिहाड़ी पे काम करता हूँ।
दिहाड़ी पे काम कर रहे हो। अच्छा, तो इसका मेन मालिक कौन है?
मालिक का मुझे नहीं पता,
क्या लक्ष्मी जी है? लक्ष्मी जी हाँ, नहीं मालूम है।
मालिक के बारे में नहीं।
कितने रुपए मिलते हैं तुमको?
200 रुपये।
अच्छा, तुम ये बताओ, अगर जो पकड़ जाओगे तो तुम्हें मालूम है इसका खामियाजा कितना उठाना पड़ेगा तुम्हें? कितना रुपया मिलता है?
200 रुपये।
केवल 200 रुपये में दुकान भी चला रहे हो और ये सट्टे का कारोबार भी कर रहे हो।
यूपी के फतेहपुर जिले के खागा कस्बे में एमपी सरकार के पूर्व मंत्री महामंडलेश्वर कंप्यूटर बाबा का स्थानीय लोगों ने फूल माला पहनाकर जोरदार स्वागत किया। वहीं उन्होंने पत्रकारों से बातचीत के दौरान वर्तमान शिवराज सरकार का यूपी के तर्ज पर चालू की गई बुलडोजर नीति पर पलटवार करते हुए कहा कि बुलडोजर कहाँ चलना चाहिए उन्हें मालूम होना चाहिए और गलत आदमी पर अगर बुलडोजर चलेगा तो उसका परिणाम उनको भुगतना पड़ेगा। केवल बुलडोजर चलने से कुछ काम नहीं चलता, अच्छे काम करने से सरकार चलती है। अगर उन्हें अपना नाम कमाना चाहें तो मंत्री हो या नेता हो, अच्छे काम करें, रोजगार की बात करें, महंगाई की बात करें, केवल बुलडोजर चलाने से कुछ काम नहीं होता।
मैं आपका परिचय जानना चाहता हूँ।
महामंडलेश्वर कंप्यूटर बाबा, पूर्व मंत्री, मध्य प्रदेश शासन।
बाबा जी, आपका uttar pradesh किस बात को लेकर आगमन हुआ और किस उससे आगमन हुआ?
हम लोग धार्मिक चर्चा, हम साधु संत हैं, हम अपने भक्तों के यहाँ जाते रहते हैं और यहाँ मैहर के दर्शन किए, चित्रकूट में परिक्रमा लगाई और करबी से होते हुए यहाँ हमारे भक्तों के पास जो है यहाँ चले आए। यहाँ भगवान भोले के दर्शन करने गए, बड़ा अच्छा लगा। और यहाँ के लोग बड़े धार्मिक हैं, इसलिए धार्मिक लोगों से मिलने की बड़ी जिज्ञासा होती है। तो संत को चाहिए कि मिलजुल करके उनको कोई सही रास्ता बताएं, तो वही काम के लिए हम यहाँ पहुँचे।
उत्तराखंड में पहाड़ों पर हो रही लगातार बारिश से जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त है। बारिश के कारण हो रही लैंडस्लाइड की घटनाओं से पहाड़ों पर रहने वाले लोग डरे सहमे हैं। इन परिस्थितियों के बीच जीवन गुजारना यहाँ के लोगों के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। बारिश के कारण सड़कें पल भर में गायब हो जाती हैं। दूरदराज से मुख्यालय से संपर्क भी टूट रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ के स्थानीय लोग जीने की जद्दोजहद में लगे होते हैं। अपने पहाड़ों से अक्सर ऐसी वीडियो देखी होंगी जिसमें स्कूली बच्चे उफनती नदी को पार करके स्कूल जाने को मजबूर हैं। ऐसी एक वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें स्कूली बच्चे बरसात की वजह से पुल टूटने के कारण नदी के ऊपर बल्ली के सहारे नदी को पार करने को मजबूर हैं। उसके साथ हम आपको एक और वीडियो दिखाने वाले हैं जिसमें बल्ली के सहारे नदी को पार करके स्कूल जाते बच्चों के viral वीडियो के बाद यहाँ के जनप्रतिनिधि हीरो बनने के चक्कर में अपनी जान गंवाने से बाल बाल बच गए। वीडियो पुरौला विधानसभा से मोरी ब्लॉक का है, जहां टोंस घाटी के सीमांत क्षेत्र जखौला में सांकरी और मोरी तहसील को जोड़ने वाली फफराला खंड में बनी पुलिया लगातार हो रही बरसात के कारण 2 हफ्ते पहले बह गई थी। तब से लेकर आज तक इस बरसाती गोदरे को ग्रामीण बल्ली के सहारे पार करने को मजबूर हैं। यही नहीं, स्कूली बच्चे भी रोज सुबह अपनी जान हथेली पर रखकर इन्हीं बल्लियों के सहारे स्कूल जाने को मजबूर होते हैं। वीडियो viral होने के बाद जब विधायक दुर्गेश्वर लाल यहां के स्थानीय लोगों का हालचाल जानने के लिए पहुंचे तो उन्हें इन्हीं बल्लियों के सहारे गुजरना पड़ा। लेकिन विधायक जी ने जब इसकी बरसाती गोदरे को पार करने की कोशिश की तो वो बल्ली से फिसल गए। गनीमत ये रही कि इस दौरान उनके पास खड़े व्यक्ति ने उन्हें पकड़ लिया। इसके बाद विधायक जी ने किसी तरह से बरसाती गोदरे को पार किया। विधायक जी को अब लोगों के सामने आ रही दिक्कतों का अंदाजा जरूर हो गया होगा। यही कारण है कि विधायक जी ने इसकी शिकायत पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों से की है और टूटी हुई पुलिया का निर्माण जल्द कराने के लिए अधिकारियों को कहा है।
आज मेरे क्षेत्रीय भ्रमण कार्यक्रम जिसमें कि उत्तरकाशी के जिलाधिकारी महोदय भी साथ थे और साथ साथ पूरे जितने भी जिले के जो विभाग हैं, आप PWD जितने भी निर्माण एजेंसियां और साथ साथ के जो आपके खाद्य विभाग से लेकर के आपके जल संस्थान, सिंचाई, तमाम सभी फॉरेस्ट, सारे विभाग जो है आज जो है साथ थे, सभी अधिकारी साथ थे। और जब इस क्षेत्र में जो हाराकोट बंगाण है और आपका देख सकते हैं आप तीनों पट्टियों में मासमोर हो गया, आपकी कोठीगाड़ हो गया, पिंगल पट्टी, और यह जब 2019 में जो है एक भीषण आपदा आई थी, उस दौरान यहाँ पे बहुत जनहानि भी हुई थी और।
वहीं श्रावस्ती में मछली मारने गए व्यक्ति की सरयू नहर में डूबकर मौत हो गई। मृतक व्यक्ति मछली मारने के लिए सरयू नहर पर गया था और वहीं जाल को बिछाते समय गहरे पानी में पहुंच गया, बाहर नहीं निकल सका, जिसके बाद पानी में डूबकर उसकी मौत हो गई। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना परिजनों और ग्रामीणों को दी। इसके बाद ग्रामीणों का तांता लग गया। बलरामपुर के तुलसीपुर थाना क्षेत्र के देवी पाटन में प्रेमी युगल का शव मिलने से सनसनी मिली। प्रेमी युगल का शव पेड़ पर लटका मिला। बताया जा रहा है कि दोनों के बीच पिछले 2 सालों से प्रेम प्रसंग चल रहा था। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए news world india के साथ।